मॉर्निंग में अगर lunchbox बनाना हो तो हमें सारा काम साइड में रख के पहले वो करना पड़ता है। लेकिन आज मुझे रूही के लिए सब्जी रोटी नहीं बनानी थी, इसीलिए आज ज़्यादा जल्दी भी नहीं थी। रूही अभी सो रही है तो मैंने हम तीनों के लिए morning drink बना ली। मैंने यहाँ पे खीरा, Beetroot और थोड़ी सी Palak ली है। आज मेरे पास करेला नहीं था, वरना मैं इस ड्रिंक में दो करेला भी डालती हूँ। लेकिन मैं जब भी करेला डालती हूँ तो रूही को वो ड्रिंक पसंद नहीं आता, क्योंकि वो थोड़ा कड़वा लगता है। लेकिन इस ड्रिंक का कलर पिंक होता है, इसलिए वो मुंह बना के भी इसे पी लेती है, क्योंकि उसे पिंक कलर बहुत पसंद है। इसीलिए अगर मुझे उसे कुछ भी खिलाना हो तो मैं उसे पिंक कलर का बना के दे देती हूँ, तो वो कुछ भी खा लेती है। आज मैं शांति से अपना morning drink एंजॉय कर रही हूँ। उतने में रूही भी उठ गई और वो भी पीने लगी। आज करेला नहीं था तो वो पूछ रही थी कि मम्मी आज इतना अच्छा क्यों लग रहा है। चलिए तो अब lunchbox भी रेडी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर मूंग दाल को रात को ही भिगो के रख दिया था, ये अच्छे से भीग गई है। अगर आपको रात को बनाना हो तो इसे चार घंटे पहले भिगो के रख दो, तो भी ये अच्छे से भीग जाती है। अब हम इसे ग्राइंड कर लेते हैं। इसका हमें फाइन पेस्ट चाहिए। यहाँ पे मैंने सिर्फ तीन चार चम्मच ही पानी डाला है, इसके लिए ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये अच्छे से पीस जाती है। हमारा बैटर अब रेडी है। अब हम सब्जियाँ काट लेते हैं। यहाँ पर मैंने प्याज, टमाटर और धनिया लिया है। अगर आपके पास गाजर और शिमला मिर्च हो तो वो भी डाल सकते हो। अगर आपको ये सब ज़्यादा बारीक चाहिए तो इसे आप चॉपर में भी कर लो तो भी चलेगा। अब हम सारी सब्जियों को मूंग दाल के बैटर में डाल देंगे। अब हम इसमें एक चम्मच जितना अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, Amchur powder, हल्दी पाउडर, अजवाइन और थोड़ा सा धनिया जीरा पाउडर ऐड करेंगे। इसमें हमें ज़्यादा मसाले डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जितना सिंपल रहेगा ना उतना ही टेस्टी लगेगा। लेकिन हाँ, उसमें Amchur powder ज़रूर से डालें, उससे एक अच्छा खट्टा सा टेस्ट आता है जो बहुत अच्छा लगता है। यहाँ हम तवे को मीडियम हॉट रखेंगे और उसके ऊपर हमें जितना पतला चाहिए उतना बैटर फैला लेंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा ठीक रखा है। अब मैं उसके ऊपर थोड़ा सा ग्रेट किया हुआ Beetroot डाल रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। मेरे पास था तो मैंने उसे डाल दिया और इससे बहुत ही अच्छी क्रंचीनेस आ जाती है। यहाँ पर मैंने मूंग दाल के चीले को दोनों तरफ से अच्छे से ऑयल लगाकर सेक लिया है। हमारा मूंग दाल का चीला अब बनके रेडी है। जिस दिन मुझे lunchbox में ये बनाना होता है तो मुझे ज़्यादा जल्दी नहीं करनी पड़ती और ये बहुत ही इंस्टेंट बन जाता है और healthy भी है।
घर पे हमने ये मूंग दाल का चीला लहसुन वाली लाल चटनी और खजूर इमली की चटनी के साथ खाया था। इसे खा के तो मज़ा ही आ गया। एंजॉय।